यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ मनीश सिसोधिया ने उन्हें हालात की जानकारी दी इसके बाद केजरिवाल के धर्ना खत्म करने की जानकारी सामने आ गई केजरिवाल दिली के LG से मिलने को लेकर धर्ने पर बैठे थे वो उनके साथ मौझूद गोपाल राए LG से बिना मिले ही लौट आए और इसी दोरान दिली के डिप्टिस ये मनीश सिसोधिया ने प्रेस कॉन्फियंस भी की उन्होंने कहा कि जादतर अधिकारी काम पर लौट आए हैं अधिकारी ने मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लिया है और मनीश इससोधिया ने दूसरे मंत्रियों के साथ मंगलवार को कामकाज संभाला था हालकि मनीश सिसोधिया ने कहा कि हमने LG हाउस पर धन्ना नहीं दिया था हम LG सहाब से मिलने के लिए इंतजार कर रहे थे राशन के बाद अब हम जनता के बीच में जाकर ही करेंगे तो यहाँ पर आपको बता दे कि अरविंद केजरिवाल पिछले 9 दिनों से धरने पर थे जो धरना कल खत्म हो गया आपको बता दे कि आईएस अधिकारियों के काम पर ना आने की वज़े से केजरिवाल नराज थे और इसी को लेकर वो प्राजपाल से मिलना चाहते थे लेकिन के बाद वो वही पर धरने पर बैठ गए और पिछले 9 दिनों से वो धरने पर ही बैठे थे लेकिन कर लेटिनेंट गवर्नर से उनकी बात हुई और लेटिनेंट गवर्नर ने ये आसवाशन दिया कि अब सभी अधिकारी काम पर जाएंगे अधिकारी काम पर जाएंगे है भरोसा है केंदर सरकार की सडेंट रकारी सोच पे ये सडेंट उनका विफल हुआ तो कोई और करेगी वो देखे जो लोग हिंदू-मसल्मान इसी किसाई इन सब के जगड़े कबिस्तान समसान की राजनीती करते हैं उनको पताए कि काम करने का मंसा नहीं है तो मैं उसको डाइवेट नहीं करता चाहता है इस इसू को लेकिन उनका इसमें को इंट्रेस्ट नहीं है उनका इंट्रेस्ट इसमें है कि बाकी सरकारों को काम मत करने दो तो वह कुछ और करेंगे कि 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 अ जनका इंका इंट्रेस्ट्रेस्टू